भारत के 10 सबसे बड़े red light area. Number 1, Sonagachi. Sonagachi red light area Bharat का ही नहीं, इसे एशिया का सबसे बड़ा वेश्यावृत्ति केंद्र कहा जाता है, जो भारत के पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता शहर के उत्तरी छोर में स्थित है, जो शोभा बाजार के नजदीक है। यहां पर 11,000 से ज्यादा वेश्याएं जिस्म फरोशी धंधा करती हैं। Number 2, Kamathipura. Kamathipura red light area Maharashtra की राजधानी मुंबई शहर में स्थित है, जो भारत का दूसरा सबसे बड़ा रेड लाइट एरिया है। 3 दशक पहले यहां पर 50,000 से ज्यादा वेश्याएं धंधा करती थीं। 2005 में डांस बार पर बैन लगने के कारण काफी वेश्याएं इस इलाके को छोड़ के भारत के दूसरे इलाकों में पलायन कर गई, जिसके कारण यहां पर वेश्याओं की संख्या में काफी गिरावट आई है। नंबर 3, बुधवार पेठ। बुधवार पेठ में करीब 400 कोठे हुआ करते थे, लेकिन पिछले कुछ सालों में पुलिस ने कई कोठों को बंद कर दिया है। पुणे शहर का बुधवार पेठ क्षेत्र एक बड़ा व्यावसायिक केंद्र है, जहां पर इलेक्ट्रॉनिक तथा किताबों की दुकानें हैं, लेकिन रात होते होते ये रेड लाइट एरिया में तब्दील हो जाता है। Number 4, GB road. GB road red light area Delhi की गार्स्टिन बास्टियन रोड पर स्थित है, जो दिल्ली का सबसे बड़ा रेड लाइट एरिया है। आपने खबरों में सुना होगा कि दिल्ली पुलिस अक्सर यहां पर छापेमारी करती रहती है, क्योंकि यहां पर नेपाल और बांग्लादेश से लड़कियों को देह व्यापार में लाया जाता है और ये एरिया मुगल काल के समय से अस्तित्व में है। Number 5, Mirganj. Mirganj red light area Allahabad के सबसे पुराने बाजार चौक के एक कोने में मीरगंज नाम का मोहल्ला है। आज से 150 साल पहले यहां पर मुजरा हुआ करता था, जिसकी पहचान ज्वेलरी बाजार के नाम से भी होती थी। Number 6, Shivdaspur. Shivdaspur red light area Bharat के सबसे पवित्र शहर वाराणसी में स्थित है। यहाँ बहुत सी महिलाएं देह व्यापार से जुड़ी हुई हैं, जो इस शहर की पवित्रता के लिए चिंता का विषय है। Number 7, Chaturbhuj Sthan. Chaturbhuj Sthan red light area Bihar के मुजफ्फरपुर में सबसे पुराना स्थान है। ऐसा कहा जाता है कि इस रेड लाइट एरिया में मां के बाद बेटी को धंधा करना पड़ता है। नंबर 8, इटावारी। इटवारी नागपुर का एक रेड लाइट एरिया है, जो कानूनी और सामाजिक दोनों प्रभावों से उत्पन्न होने वाली कई चुनौतियों से जूझ रहा है, लेकिन कई संगठन इस एरिया में सहायता प्रदान कर रहे हैं। Number 9, Reshampura. Reshampura red light area Madhya Pradesh के ग्वालियर में स्थित है, जहां सरेआम देह व्यापार चलता रहता है। Reshampura red light area Madhya Pradesh का सबसे बड़ा रेड लाइट एरिया है और काफी पुराना भी है। Number 10, Sukhumvit. Sukhumvit red light area Kerala के कोच्चि में स्थित एक क्षेत्र है। ये रेड लाइट एरिया काफी पुराना है और यहां पर विदेशी लड़कियां भी धंधा करती हैं।